अच्छा, एक बात बताइए, क्या आपको प्रोग्रामिंग पसंद है? क्या आप इस फील्ड में बिगिनर हैं और अपना करियर प्रोग्रामिंग के कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में स्टार्ट करना चाहते हैं? और क्या एक बिगिनर के तौर पर आप पाइथन लर्निंग के लिए रिसोर्सेज ढूंढ रहे हैं? अगर हाँ, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को स्टेप बाय स्टेप सीख सकते हैं, वो भी एकदम बेसिक से एडवांस लेवल तक। और इसकी शुरुआत में सबसे पहले आपको ये बता दें कि पाइथन एक इंपॉर्टेंट और पॉपुलर लैंग्वेज है जिसका use data science, web development, software engineering, game development और ऑटोमेशन जैसे फील्ड्स में होता है। अब इन सारे फील्ड्स का नाम सुनकर आपके माइंड में ये सवाल आया होगा कि क्या पाइथन लैंग्वेज सीखना काफी हार्ड होता है, मुश्किल होता है? तो देखिए, लैंग्वेज सीखने के लिए आपको मोटिवेटेड तो रहना ही होगा और चैलेंजेस के लिए भी तैयार रहना होगा, लेकिन ये लैंग्वेज सीखना आपके लिए उतना भी टफ नहीं होगा जितना बाकी पॉपुलर लैंग्वेजेस सीखना हुआ करता है। और अगर आप स्टेप बाय स्टेप अप्रोच लेंगे तो ये आपके लिए ज्यादा आसान होता जाएगा। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पाइथन सीखने में कितना टाइम लग जाता है, तो इसका आंसर देना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना कुछ हद तक स्पोकन लैंग्वेज सीखने जैसा ही होता है। यानी इसे आप जितना सीखते जाएंगे उतना ही और ज्यादा सीखने के लिए तैयार होते जाएंगे। हाँ, वैसे ये जरूर है कि आप थोड़े ही टाइम में simple but functional Python code लिखना सीख जाएंगे और आगे तो ये प्रोसेस चलता ही रहेगा। अब सवाल ये आता है कि पाइथन के लिए आप तैयारी कहाँ से शुरू करें? तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन GeeksforGeeks के पास है। जी हाँ, जो आपकी हेल्प के लिए कुछ फ्री और पेड रिसोर्सेज लेकर आया है। और वीडियो में आगे हम इन रिसोर्सेज के बारे में भी जानने वाले हैं और आपके साथ Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड इंटरेस्टिंग थिंग्स भी शेयर करने वाले हैं। इसलिए अगर आप पाइथन के basics क्लियर करना चाहते हैं तो आपके लिए GeeksforGeeks का ये free course अवेलेबल है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस लिंक पर जाकर सारी डिटेल जान सकते हैं। पाइथन एक हाई लेवल की और बहुत ही पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। Python programming language specifically Python 3 software industry की सभी रिवॉल्यूशनरी टेक्नोलॉजीज के साथ साथ वेब डेवलपमेंट और मशीन लर्निंग एप्लीकेशंस में भी यूज होती है। लेकिन क्या पाइथन को एकदम बिगिनिंग से सीखा जा सकता है बिना किसी कोडिंग एक्सपीरियंस के? हाँ, बिल्कुल। अगर आप इस फील्ड में बिगिनर है तो भी पाइथन लैंग्वेज आपके लिए सूटेबल है और अगर आप एक्सपीरियंस्ड प्रोग्रामर है तो आपके लिए भी ये लैंग्वेज सूटेबल रहेगी। चलिए, ये तो समझ में आ गया कि पाइथन एक फ्लेक्सिबल, पॉपुलर और इन डिमांड लैंग्वेज है, लेकिन फिर भी इसे सीखने का स्ट्रॉन्ग रीजन क्या है? यानी एक बिगिनर को Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्यों सीखनी चाहिए? इसका जवाब तो आपको उन एप्लीकेशंस और ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में जानकर के ही मिल जाएगा जो पाइथन का यूज करती है।
और ऐसी फेमस एप्लीकेशंस है GUI based desktop applications यानी कि games and science, web frameworks and applications, enterprise and business applications, operating systems, language development and prototyping. और ऐसी टॉप ऑर्गेनाइजेशंस जो पाइथन लैंग्वेज का यूज करती है वो है गूगल, जिसे components of Google Spider and search engine में इसका यूज होता है, Yahoo Maps, YouTube, Mozilla, Dropbox और माइक्रोसॉफ्ट। यानी पाइथन लैंग्वेज का यूज बहुत से इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन और बहुत सी टॉप कंपनीज में होता है। ऐसे में अगर आप भी पाइथन वर्ल्ड में बिगिनर के रूप में एंट्री लेना चाहते हैं ताकि खुद को इस टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में एक अच्छी पोजीशन पर जगह दिला सके, तो आप GeeksforGeeks के Python Foundation level course को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर अभी भी आप कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स जानना चाहते हैं जो आपको Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की वैल्यू और इम्पोर्टेंस बता सके, तो आपको ये बातें जरूर जान लेनी चाहिए। अभी पाइथन लैंग्वेज सबसे ज्यादा यूज होने वाली multipurpose high level programming language बनी हुई है। पाइथन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड और प्रोसीजरल पैराडाइम्स में प्रोग्रामिंग अलाउ करती है। पाइथन प्रोग्राम्स जनरली जावा जैसी अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से छोटे होते हैं, इसलिए इसमें प्रोग्रामर्स को कम टाइप करना पड़ता है और इस लैंग्वेज की इंडेंटेशन रिक्वायरमेंट इसे ऑल टाइम रीडेबल बनाती है। पाइथन लैंग्वेज का यूज ऑलमोस्ट सभी टेक जॉइंट्स कंपनीज जैसे Google, Amazon, Facebook, Instagram, Dropbox और ऊबर कर रहे हैं। पाइथन की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ इसके पास स्टैंडर्ड लाइब्रेरी का ह्यूज कलेक्शन होना है, जिसका यूज इन सब में हो सकता है। Machine learning, GUI applications like Kivy, Tkinter, PyQt etcetera. Web frameworks like Django जिसका यूज YouTube, Instagram, Dropbox करते हैं। Image processing like OpenCV, Pillow, web scraping like Scrapy, Beautiful Soup, Selenium, test frameworks, multimedia, scientific computing और text processing and many more. और जब आप YouTube channels पर विजिट करते हुए अक्सर यही ढूंढा करते हैं कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने के लिए बेस्ट रिसोर्सेज कौन से हैं, तो आप GeeksforGeeks के Python चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको पाइथन और अदर कंप्यूटर साइंस ट्रेंड्स के बारे में लेटेस्ट इन्फो मिल सके और साथ में interview experiences, problem solving videos जैसा और भी बहुत कुछ आप एंजॉय कर सके। और जैसा कि हमने वीडियो में पहले ही जाना था कि Python programming language machine learning में भी यूज की जाती है, तो आप इसके बारे में जानने के लिए क्यूरियस भी जरूर होंगे क्योंकि मशीन लर्निंग ही तो फ्यूचर ऑफ टेक्नोलॉजी है। तो ऐसे में अगर आप मशीन लर्निंग फाउंडेशन लर्न करना चाहते हैं तो आप GeeksforGeeks के machine learning foundation with Python course को भी चेकआउट कर सकते हैं। और इस कोर्स के फीचर्स है, पहला है ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, दूसरा है complimentary access to ML basics course worth ₹1499 और तीसरा है 6 months access to recorded live lectures and चौथा है प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग जो आपके रेज्यूमे में स्टार्स ऐड कर देगी। पांचवा है रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस पर बेस्ड 3 प्रोजेक्ट्स जिनमें फर्स्ट मेजर प्रोजेक्ट और सेकंड माइनर प्रोजेक्ट्स इंक्लूड है। और छठा है केगल पर डेटा साइंटिस्ट कैसे वर्क करते हैं इसकी अंडरस्टैंडिंग।
तो इस कोर्स के की फीचर्स से आपको अंदाजा तो हो ही गया होगा, लेकिन फिर भी आपको क्लियरली बताते हैं कि इस कोर्स से आप क्या सीखेंगे। Data science related Python tools, machine learning, real life problem solve करने के लिए ML models की एप्लीकेशंस और केगल। और इस तरह Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को स्क्रैच से सीखने के लिए GeeksforGeeks एक अच्छा प्लेटफॉर्म साबित हो सकता है। इसलिए आप एक बार इस वेबसाइट पर विजिट जरूर करें। और अगर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड Quick Support का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो एजुकेशन, करियर, इंफॉर्मेशन और इनोवेशन से रिलेटेड वीडियोस जल्दी जल्दी देखने के लिए Quick Support को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।